हेलो फ्रेंड्स, सामने आप देख सकते हैं न्यू Maruti Suzuki Ertiga. गाड़ी का फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का दिख जाता है। तो गाड़ी का आप देख सकते हैं तो इसमें आपको L X I V X I model देखने को मिल जाता है। इसके टॉप वेरिएंट भी आपका इसमें शामिल किया गया है। तो गाड़ी का आज हम लोग टॉप मॉडल देख रहे हैं और इसका एक्स शोरूम प्राइस जो है वो आपका बेस मॉडल का eight point three five lakh आ जाएगा और टॉप मॉडल का ट्वेल्व पॉइंट सेवन नाइन लाख देखने को मिल जाता है। ये आपकी 7 सीटर कार रहेगी और सब सबसे ज़्यादा इसकी कार की सेलिंग होती है। तो आप फ्रंट प्रोफाइल दे सकते हैं गाड़ी का और इसमें अच्छा खासा माइलेज आपको देखने को मिल जाएगा। पेट्रोल में 20 के किलोमीटर पर लीटर का मिल जाता है और इसमें सीएनजी में आपको 26 किलोमीटर पर केजी का देखने को मिल जाएगा। इंजन इसमें बहुत ही अच्छा दिया जाता है चौदह सौ बासठ सीसी का और फ्यूल टैंक की कैपेसिटी जो है 45 लीटर की देखने को मिल जाती है गाड़ी में। तो बूट इसमें देखते हैं तो आपको 209 लीटर का बूट आपको देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद हम इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करते हैं तो एक सौ पचासी एम एम का आपको देखने को मिल जाता है। अभी हम लोग चलेंगे अंदर, गाड़ी देखेंगे सारे इंटीरियर क्या देखने को मिलते हैं। सबसे पहले आप एक्सटीरियर व्यू देख लीजिए। तो यहाँ से देख सकते हैं आप लोग गाड़ी में यहाँ पे आपको हेडलैम्प्स देखने को मिल जाते हैं। तो ये आपको लो बीम हाई बीम के लिए दो हेडलैम्प्स देखने को मिलेंगे और ये आपका लुक आ जाएगा। अंदर से क्रोम वर्क देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाता है गाड़ी में। और सबसे चेंजमेंट जो गाड़ी में हुआ वो आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रंट की ग्रिल। तो ग्रिल का डिज़ाइन आप लोग देख सकते हैं, तो ये आपको कुछ देखने को मिल जाएगा। ये आपका क्रोम फिनिश में ये डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है और ये आपको जो है ये आपको पियानो फिनिश में ये चीज़ देखने को मिलती है पूरी गाड़ी में। यहाँ पे फ्रंट में आपको देख सकते हैं तो Suzuki का लोगो मिल जाएगा बड़ा सा देखने को। और यहाँ पे बम्पर का डिज़ाइन देख सकते हैं तो ब्लैक कलर में ये डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ व्यू आ जाता है गाड़ी का। यहाँ पे बोनट आप देख सकते हैं तो बोनट में कुछ ज़्यादा चेंजमेंट देखने को नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा आपको टिल्ट देखने को मिलता है। ये आपको कर्व देखने को मिल जाते हैं गाड़ी में। तो ये व्यू आ जाता है। विंडशील्ड देख सकते हैं, विंडशील्ड का डिज़ाइन, तो यहाँ पे वाइपर आपको दो देखने को मिल जाते हैं। तो ये कुछ व्यू आ जाता है। यहाँ पे वॉशर के लिए ये आपको दिए जाते हैं दो ऑप्शन। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। यहाँ से साइड व्यू आप देख लीजिए एक बार। तो यहाँ पे आप एक चीज़ और देख लीजिए, यहाँ पे आपको फॉग लैम्प देख लीजिए, हेलोजन में फॉग लैम्प आपको देखने को मिल जाती है गाड़ी में। और ये आपका ब्लैक कलर का डिज़ाइन आता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तो टोचिंग का ऑप्शन यहाँ पे राइट साइड में आपको दिया जाता है। और यहाँ से ग्राउंड क्लियरेंस आप लोग देख सकते हैं इस तरीके का आता है। और एलॉय व्हील देख लीजिए गाड़ी का, तो एलॉय व्हील का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का बहुत ही अच्छा इसमें एलॉय व्हील का डिज़ाइन दिया जाता है और देखने में बहुत ही मस्कुलर लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें अब तो 15 इंचेस का एलॉय व्हील आपको देखने को मिल जाता है, आर फिफ्टीन का। तो ये कुछ डिज़ाइन एलॉय व्हील का आ जाता है, आप लोग देख सकते हैं डुअल टोन में मिलेगा। ये आपको पियानो फिनिश जैसा देखने में लगेगा ब्लैक कलर, और ये आपका ये आपका सिल्वर कलर देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ व्यू आ जाता है। यहाँ से साइड प्रोफाइल आप लोग देख सकते हैं गाड़ी का, तो साइड प्रोफाइल कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ओ आर वी एम तो आपको बॉडी कलर में देखने को मिलते हैं और यहाँ पे टर्न इंडिकेटर आपको ये देखने को मिल जाता है साथ में। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पे डोर हैंडल, तो डोर हैंडल आप देख सकते हैं तो क्रोम फिनिश में आपको डोर हैंडल देखने को मिल जाता है। यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल जाता है आपको, बोथ साइड में देखने को मिलेगा।
और यहाँ पे बैक में भी आप देख सकते हैं तो डोर अंडर आपको क्रोम फिनिश में देखने को मिल जाता है। फ्यूल टैंक देख सकते हैं तो आपको स्क्वायर शेप में इसका डिज़ाइन दिया जाता है। और टेल लैम्प का लुक देखते हैं हम लोग तो टेल लैम्प का लुक किस तरीके का आता है तो ये आप देख सकते हैं। तो टेल लैम्प का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का आता है। यहाँ पे रेड कलर का ये ब्लिंक होता है पूरा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तो चार आपको एलईडी लाइट्स यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। और ये आप देख सकते हैं तो टर्न इंडिकेटर यहाँ पे मिलेगा और ये रिवर्स पार्किंग की लाइट आपको देखने को मिल जाती है। बैक में यहाँ पे देख सकते हैं तो आप लोग ertiga की बैजिंग आपको देखने को मिल जाएगी। और रियर प्रोफाइल कुछ इस तरीके का आ जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आपको डिफॉगर लाइन से यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। बैक में एक वाइपर देखने को मिल जाता है, ये आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक हाई माउंट स्टॉप लैम्प छोटा सा मिल जाता है, पहले जैसा देखने को मिलता है। तो ये कुछ व्यू आ जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तो स्मार्ट हाइब्रिड की आपको बैजिंग देखने को मिल जाएगी, ये ब्लू कलर में आपको देखने को मिलती है। तो कुछ इस तरीके का आ जाता है। और इसमें सेंसर आपको चार सेंसर बैक में देखने को मिल जाते हैं गाड़ी में। तो ये कुछ व्यू आ जाता है गाड़ी का, आप लोग देख सकते हैं। एक बार साइड प्रोफाइल देख लीजिए तो कुछ इस तरीके की गाड़ी हमारी दिखती है। ये कुछ व्यू आ जाता है यहाँ से। तो ये काफ़ी अच्छा डिज़ाइन इसका दिया गया है, कुछ चेंजेस किए गए हैं, वो सारे हम लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे अभी हम लोग गाड़ी के अंदर चलते हैं और देखते हैं क्या क्या देखने को मिलते हैं, फीचर्स देखते हैं सारे। तो यहाँ से आप देख सकते हैं ड्राइवर साइड वाले डोर का डिज़ाइन तो कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। यहाँ पे पूरा आपको पीच कलर ये देखने को मिल जाता है, ये आपको वर्क देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तो सबसे जो चेंजमेंट है वुडन टच में आपको ये टेक्सचर्ड डिज़ाइन यहाँ पे दिया गया है, ये लुक आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप क्रोम फिनिश में आपको बटन देखने को मिल जाएगा और ये आपको लॉक की बटन मिलती है, ये आपकी लाइट ब्लिंक करती है जब नाइट मोड में होंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तो आपको ये मिरर के चारों पावर विंडोज़ मिल जाते हैं, ये ऑटो अप ऑटो डाउन मिलेगा। यहाँ से देख सकते हैं, एक बार आप प्रेस करेंगे तो ये आपका <laughs> ग्लास आपका क्लोज हो जाएगा, एक बार टच करेंगे तो ओपन हो जाता है। तो ये आपको मिल जाता है। यहाँ से आप देखिए O R V M adjust मिल जाता है और यहाँ पे आपको देखिए मिरर लॉक अनलॉक की बटन मिल जाती हैं। तो ये चीज़ें सारी यहाँ पे मिल जाती हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रैब हैंडल आपको मिल जाएगा ये। और ये आप देख सकते हैं बॉटल स्टोरेज मिलेगा, यहाँ पे आपको फाइल स्टोरेज वगैरह कर सकते हैं। इंटीरियर लुक देख सकते हैं गाड़ी का, तो कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। ये कुछ व्यू आ जाता है इंटीरियर का। और हम लोग चलते हैं वो गाड़ी के अंदर और देखते हैं क्या क्या देखने को मिल जाता है यहाँ पे। तो सारा हम लोग देखते हैं। यहाँ पे सीट आप देख लीजिए, तो सीट ये आपकी सॉफ्ट सीट दी जाती है, अंदर थाई रेस्ट आपको जो है ये सॉफ्ट देखने को मिलता है। और यहाँ पे सीट का लुक कुछ इस तरीके का आता है। हेडरेस्ट देख सकते हैं आप लोग, तो ये हेडरेस्ट आपको एडजस्टेबल मिल जाएंगे बोथ साइड में। तो ये चीज़ देखने को मिलती है गाड़ी में। और यहाँ पे गाड़ी में स्पीकर देख सकते हैं, तो इसमें आपको स्पीकर यहाँ पे देखने को मिल जाता है गाड़ी में। और ये कुछ व्यू आ जाता है। यहाँ से आप फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हैं यहाँ पे, तो स्टीयरिंग का लुक कुछ इस तरीके का देखने का आपको मिल जाएगा। ये आपकी स्टीयरिंग ग्रे फिनिश में आपको देखने को मिलती है। और यहाँ पे आपको Suzuki का लोगो मिल जाएगा और ये आपको क्रोम फिनिश में आपको देखिए सर्कल में देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको मोड मिल जाते हैं, ये वॉल्यूम अप डाउन का मिल जाएगा ऑप्शन, यहाँ का म्यूट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से मोड आप चेंज कर सकते हैं। राइट साइड में आपको देखिए कोई बटन देखने को नहीं मिलती, यहाँ पे ये आपको सिल्वर फिनिश देखने को मिल जाता है गाड़ी में। यहाँ पे कॉल कनेक्ट डिस्कनेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है, ये चीज़ मिलती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तो एम आई डी का लुक देख सकते हैं आप लोग, ये आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का डिज़ाइन देख सकते हैं, तो कुछ इस तरीके का आ जाता है आपको। ये आपको यहाँ पे देखिए ब्लू कलर का देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको ये आर पी एम देखने को मिल जाता है।
इसमें आपका टेम्परेचर और सारी नोटिफिकेशन देखने को मिलेगी। और इसमें आप देख सकते हैं तो इसमें आपको यहाँ पे फ्रंट में एमआईडी देखने को मिल जाती है। तो कुछ इस तरीके का व्यू आता है, फ्यूल इकोनॉमी, किलोमीटर डिस्टेंस सारी आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तो स्मार्ट हाइब्रिड का आपको स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे 220 किलोमीटर की आपकी मैक्सिमम स्पीड देखने को मिलती है। यहाँ पे फ्यूल इंडिकेशन मिल जाता है। यहाँ से आप एमआईडी को रीसेट कर सकते हैं और यहाँ से भी आपको देखिए, यहाँ पे भी आपको रीसेट का बटन मिल जाता है। ये आपको देखने को यहाँ पे मिल जाती है गाड़ी में, ये आप देख सकते हैं। यहाँ से आप लोग लाइट्स ऑन ऑफ कर पाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये आपको यहाँ पे वाइपर कंट्रोल मिल जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इंजन स्टार्ट का आपको बटन मिल जाता है, स्टॉप का, और ये आज सारे वो बटन मिल जाते हैं। यहाँ से लाइट्स आप एडजस्ट कर पाएंगे। तो ये चीज़ें देखने को मिलती हैं गाड़ी में। स्टीयरिंग का लुक कुछ इस तरीके हो जाता है। डैशबोर्ड आप देख लीजिए तो डैशबोर्ड आपको ग्रे फिनिश में पूरा देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ लुक आ जाता है। स्क्रीन आप देख सकते हैं तो सेवन इंच की आपको स्क्रीन देखने को मिल जाती है। आपको पियानो फिनिश आर्ट में देखने को मिल जाएगा पूरा। ये कुछ लुक आ जाता है। मीडिया, फ़ोन कनेक्ट और सारे फीचर्स इसमें देखने को मिल जाते हैं। इसको कहीं भी एडजस्ट आप कर सकते हैं। यहाँ पे एफएम देखने को मिल जाता है और इस जगह आपको पार्किंग लाइट की बटन मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं तो ये आपको यहाँ पे एसी का इंडिकेशन मिलता रहेगा। ये सारी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ से एसी फ़ैन के मोड मिल जाएंगे। यहाँ पे आ, सारी बटन्स आपको मिल जाएंगे मोड की जितनी भी हैं, तो वो सारी आपको डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिल जाती है। ये सारे मोड्स आपको मिलेंगे। और यहाँ पे गाड़ी में देख सकते हैं तो इस जगह आपको ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। ये यहाँ पे आपको यूएसबी पोर्ट चार्जिंग मिल जाती है और ये आपको मोबाइल का स्टोरेज यहाँ पे मिल जाएगा। इस जगह आप देख सकते हैं तो दो आपको कैन के लिए यहाँ पे कूलिंग दी जा दी जाती है। तो यहाँ पे कैन आप रख सकते हैं, दो आपको कप होल्डर जैसे लगेंगे। और ये गियर बॉक्स आप देख सकते हैं तो फाइव गियर बॉक्स इसमें देखने को मिल जाता है। ये पियानो फिनिश मिलेगा आपको। और यहाँ पे ये आपका क्रोम का वर्क देखने को मिल जाता है। और फ्रंट में जो डिज़ाइन है, ये आप ये देखते हैं वुडन टेक्सचर है, ये आपको बहुत ही अच्छा लुक देता है। यहाँ पे वुडन टच का आप डिज़ाइन दिया गया है। और एसी का वेंट का लुक देख सकते हैं तो यहाँ पे एक आपको एसी वेंट ये दिया गया है और राइट साइड में भी आपको यहाँ पे दिया गया और इस साइड में भी आपको दो एसी के वेंट्स दिए जाते हैं। तो बोथ साइड में आपको दो दो टोटल चार एसी वेंट दिए जाते हैं। ये चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। साइड भी आप देख सकते हैं गाड़ी का तो कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। यहाँ पे डोर का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का आ जाता है। ग्लव बॉक्स की बात करते हैं तो ग्लव बॉक्स देख लीजिए, आपको ब्लैक कलर का छोटा सा ग्लव बॉक्स दिया जाता है गाड़ी में। और स्पेस की बात करते हैं तो स्पेस इसमें बहुत खूब दिया जाता है। और गाड़ी में एयर बैग की बात करते हैं तो इसमें पहले दो आते थे, अब चार एयर बैग आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं तो आपको ये आपको सनवाइज़र मिल जाता है, विद टिकट होल्डर दिया जाता है। और यहाँ से देख सकते हैं लेफ्ट साइड में तो ये आपको सनवाइज़र मिलेगा विथ वैनिटी मिरर के साथ में आपको देखने को मिल जाता है। आईआरवीएम की बात करते हैं तो आईआरवीएम आपको मिल जाता है, मैनुअली एडजस्टेबल देखने को मिलेगा। लाइट्स आपको ऊपर देखने को मिल जाती हैं तो लैंप लाइट ऑन ऑफ इसको कर पाएंगे, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। ये आपको माइक्रोफोन का मिल जाएगा। और ये डिज़ाइन आप देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ से ये ऐसा कर्व जैसा आपको देखने को मिलेगा, ये डिज़ाइन मिल जाता है। और ये ग्रैब हैंडल साइड में देख सकते हैं तो ये देखने को मिल जाता है आपको।
और यहाँ पे देख सकते हैं एसी का फ्लो की बात करें तो यहाँ से भी आपको एसी का फ्लो दिया जाता है बैक से, तो चारों तरफ से आपको एसी की हवा बहुत ही अच्छे से मिलती है, ये चीज़ इसमें देखने को मिलती है। और यहाँ पे देख सकते हैं गियर बॉक्स में तो ये आपको लेदर का कवर मिल जाएगा और यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक मिल जाता है, सिल्वर बटन इसमें मिलती है आपको। और ये आर्म रेस्ट देख सकते हैं तो छोटा सा आपको आर्म रेस्ट मिल जाता है, इसमें आपको स्टोरेज छोटा सा दिया जाता है, की वगैरह आप इसमें रख सकते हैं आराम से। तो ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। हेड रेस्ट आप देख सकते हैं तो आपको एडजस्टेबल हेड रेस्ट मिलते हैं। बैक का व्यू देख सकते हैं गाड़ी का, तो कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है, बैक व्यू पूरा इस तरीके का आता है। तो अभी हम लोग चलते हैं गाड़ी के बैक वाली सीट में और देखते हैं वहाँ क्या क्या देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको ये देख सकते हैं स्टीयरिंग, क्लच, ब्रेक वाली सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और यहाँ पे आपको ये डेड पैडल देखिए रेस्ट के लिए एक यहाँ पे दिया जाता है। तो ये कुछ डिज़ाइन यहाँ पे आ जाता है देखने को। और यहाँ पे देख सकते हैं तो आपको ये फ्यूल टैंक ओपन का बटन दिया जाता है। तो अभी हम लोग चलते हैं गाड़ी के बैक वाली सीट में और वहाँ देखते हैं हमको कितना स्पेस देखने को मिल जाता है और कैसी दिखती है बैक से हमारी गाड़ी। तो यहाँ से अभी देखते हैं हम लोग इस डोर को ओपन करते हैं, वाले डोर को ओपन करते हैं, यहाँ से देखते हैं डिज़ाइन क्या देखने को मिलता है। तो बैक वाले डोर का डिज़ाइन आप लोग देख सकते हैं, तो पीच कलर में पूरा आपको देखने को मिल जाता है, कुछ इस तरीके का व्यू आ जाएगा। यहाँ पे पूरा देखिए बड़ा सा डोर देखने को मिलता है और काफ़ी लग्जरी फील होता है इसमें। अब यहाँ पे क्रोम फिनिश में देखिए बटन मिल जाती है और ये आपकी लॉक की बटन मिल जाएगी, आपको पावर विंडो का कंट्रोल मिल जाता है, यहाँ पे ग्रैब हैंडल मिल जाएगा आपको। और यहाँ से देख सकते हैं तो आपको ये बॉटल स्टोरेज मिल जाता है, यहाँ पे आपको फाइल का स्टोरेज देखने को मिल जाता है। यहाँ पे स्पीकर देख सकते हैं गाड़ी में, तो ये आपको स्पीकर देखने को मिल जाएंगे। इंटीरियर का लुक देख सकते हैं आप लोग, तो यहाँ पे इस जगह का आपका इंटीरियर का लुक आ जाएगा देखने में कुछ इस तरीके का। सीट आप देख सकते हैं तो ये आपको हार्ड टच में यहाँ पे सीट आपको मिलती है। और हेडरेस्ट आप देख सकते हैं तो दो आपको यहाँ पे एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं बोथ साइड में। तो यहाँ पे अभी बैठ के देखते हैं, स्पेस की बात करते हैं कितना स्पेस मिलता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं तो लेग रूम अच्छा खासा मिल जाता है, यहाँ पे आराम से कंफर्टेबली बैठ सकते हैं, तीन लोग आराम से बैठ पाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं तो बैक में क्या दिया जाता है, यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का एक देखिए सॉकेट दिया जाता है, चार्जिंग पॉइंट, ये चीज़ आपको यहाँ पे मिलती है। और यहाँ पे आप मोबाइल वगैरह यहाँ पे रख सकते हैं आसानी से। तो ये चीज़ें देखने को मिल जाती हैं बैक वाली सीट में। और यहाँ पे देख सकते हैं तो तीन लोगों के लिए दिया जाता है, यहाँ पे तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं। और गाड़ी में ये आप देख सकते हैं तो ये आपको एक मिल जाएगा आर्म रेस्ट। तो आर्म रेस्ट देखते हैं हम लोग कैसा है। तो ये कुछ आर्म रेस्ट का लुक दिया जाता है, डिज़ाइन दिया जाता है। बेस मॉडल में थोड़ा सा अलग दिया जाता है, इसमें थोड़ा सा क्वालिटी बढ़ा दी गई है, तो इसमें अच्छी क्वालिटी में दिया जाता है। और यहाँ के सीट के लिए एसी के फ्लो की बात करते हैं तो ये देख सकते हैं आप लोग, तो यहाँ पे आपको एसी का मोड्स दिए जाते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा फ़ैन दिए जाते हैं, इससे अच्छी कूलिंग होती है गाड़ी में। जैसे कि पहले ertiga में आता था, यहाँ से आप देख सकते हैं एसी का कंट्रोल, फ़ैन की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। साइड में यहाँ पे ग्रैब हैंडल मिल जाएगा, साइड वाले डोर का लुक कुछ इस तरीके का आ जाता है, यहाँ से देख सकते हैं। और आगे की बात करते हैं तो आगे का लुक देख लीजिए एक बार किस तरीके का आता है। तो यहाँ से आगे की जो सीट्स हैं वहाँ का जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है, स्टीयरिंग है, सारा कुछ लुक इस तरीके का देखने को मिल जाता है।
तो ये कुछ गाड़ी इस तरीके की हमारी दिखती है। तो अभी हम लोग चलते बैक वाली सीट में और वहाँ देखते हैं कि हमको स्पेस कितना देखने को मिलता है गाड़ी में। बैक वाली सीट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रखती हैं, क्योंकि आप 7 सीटर कार ले रहे हैं तो उसमें आपको स्पेस मिलना चाहिए अच्छा खासा। तो अभी हम लोग चलते हैं बैक वाली सीट में, उस साइड से अभी हम लोग चलेंगे तो, तो वहाँ से आसानी से इसको सीट को हम लोग आगे फोल्ड कर पाएंगे। तो वो चीज़ यहाँ पे देखने को मिल जाती है गाड़ी में। तो इसको डोर को ओपन करते हैं, यहाँ से ओपन कर दिया और अभी ये देखते हैं सीट को। तो यहाँ पे सीट को आगे हम लोग करेंगे तो यहाँ से देख सकते हैं। तो ये सीट आपको ये आप इसको इधर रख देते हैं और सीट में क्या मिलता है यहाँ पे आपको देखिए एक मिलेगा बटन, ये आपको बटन मिलता है। तो इससे आप इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे और आगे इसको स्लाइड कर देंगे तो इस तरीके से स्लाइड हो जाती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अच्छा खासा जगह मिल जाती है पीछे जाने की। तो यहाँ पे चलते हैं पीछे वाली सीट में, यहाँ से बैठ जाते हैं हम लोग और देखते हैं ये, ये देख सकते हैं आप लोग। तो मैं यहाँ पे बैठ गया हूँ। वैसे पीछे वाली सीट बच्चों के लिए रखी जाती है कि इसमें बच्चे हैं अगर तो उनको आराम से बैठने को, मैं आराम से बैठ जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पे स्पेस देख सकते हैं, ये तो बच्चों के लिए अच्छा है। बड़े भी अगर हैं दुबले पतले तो वो आराम से बैठ सकते हैं यहाँ पे गाड़ी में। तो बैक वाली सीट का लुक देख लीजिए तो कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। ये दो आपको हेडरेस्ट देखने को मिल जाएंगे बहुत साइड में, ये आपको एडजस्टेबल मिलेंगे। और सीट्स का डिज़ाइन जो है वो बहुत ही अच्छा लगता है, लग्जरी फील आता है गाड़ी में। और यहाँ पे कप होल्डर देख सकते हैं, तो ये एक ये कप होल्डर मिल जाएगा और वो इस साइड में भी मिल जाता है। इसमें एक चीज़ और बढ़ा दी जाती है, आपको 12 वोल्ट का सॉकेट भी बैक वाली सीट में दिया जाता है। और यहाँ पे गिलास की बात करें तो साइड का व्यू काफ़ी बड़ा गिलास दिया जाता है, साइड का व्यू पूरा आपको क्लैरिटी के साथ में आ जाता है। यहाँ से गाड़ी आगे देख लीजिए तो आगे का व्यू कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। और इस साइड भी देख लेते हैं बैठ के, तो इस साइड किस तरीके का स्पेस मिलता है आप लोग को लग रहा होगा, तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे बैठ सकते हैं और ये आपको स्पेस मिल जाता है, तो आराम से कंफर्टेबली आपको फील होगा यहाँ पे। तो बूट आपको इसमें 209 लीटर का दिया जाता है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। तो आप इसको इंक्रीज़ भी कर पाएंगे, नीचे आपको अगर बड़े बैग हैं तो आप इसको ओपन करके और इंक्रीज़ भी कर सकते हैं। तो ये कुछ व्यू मिल जाता है गाड़ी का। यहाँ पे लाइट आप देख सकते हैं, तो लाइट आपको एक ही मिल जाती है बीच वाली भी सीट में। तो ये कुछ व्यू आ जाता है। तो अभी हम लोग चलते हैं गाड़ी के बाहर और आपको एक बार एक्सटीरियर व्यू दिखा देते हैं किस तरीके का आता है गाड़ी का, और गाड़ी आपको कैसी लगती है वो हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा। तो यहाँ से अभी इसको बैक कर देते हैं और इसको यहाँ पे इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। अगर आप इसको स्लीप, स्लीपिंग मोड में है जाना चाहते हैं तो इसको इस तरीके से टच करके इसको यहाँ से इस तरीके से आप फोल्ड भी कर सकते हो, कंफर्टेबली रेस्ट में आप लेट सकते हैं यहाँ पे। तो ये चीज़ मिल जाती है और ये चीज़ व्यू आ जाता है, पूरी गाड़ी कंप्लीट हो जाती है, सारा एक्सटीरियर व्यू। तो एक बार आप लोग एक्सटीरियर व्यू देख लीजिए गाड़ी का किस तरीके का आ जाता है यहाँ से। तो ये आप देख सकते हैं गाड़ी का एक्सटीरियर प्रोफाइल तो कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। और कलर भी आपको देखिए लग्जरी कलर देखने को मिल जाता है, आपको इस तरीके का व्यू आ जाएगा। तो यहाँ से देख सकते हैं ये गाड़ी हमारी दिखती है।